काफ़ी बुरी हालत ही लग रही है ट्रेन की तो वैसे देख लो आप, पर अंदर से आपको दिखाता हूँ कैसी रहती है ट्रेन। को ट्रैम जा रही है, मुझे तो उम्मीद ही नहीं थी यार कि मोरक्को में ट्रैम चलती होगी। को मोरक्को की करेंसी भी दिखा देता हूँ, निकल गई है इस मशीन से। गलियां देखो यार, क्या प्यारी प्यारी गलियां हैं यहाँ पर। देखो क्या ज़बरदस्त ग्रेफिटी की हुई है दीवारों के ऊपर। बड़ी दुकानें हैं यार जिन पे लोग ना ये तोते वगैरह, ये पक्षी वगैरह बेच रहे हैं। देखो अलग अलग टाइप के आप देख सकते हो यहाँ पर। इतने भी लोग यहाँ पर दुकानों में काम करते हैं जिनको रेस्ट का टाइम मिलता है तब यहाँ पर बैठ जाते हैं और सिगरेट पीते हैं, जैसे कि ये बंदा पी रहा है। आप सभी को राम राम और एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। अभी मैं हूँ इजिप्ट के अंदर। आप सभी को पिछली वीडियो से पता चल ही गया था कि मैं नायरोबी से जा रहा था मोरक्को, लेकिन इजिप्ट में मैंने ले लिया था 21 घंटे का स्टॉप क्योंकि मुझे पिरामिड देखने थे। तो भाई मज़ा आ गया, सही बताऊँ। वैसे तो कल काफ़ी दिक्कत हो गई थी क्योंकि मुझे नहीं पता था कि इजिप्ट एयर से अगर आपकी टिकट है और इजिप्ट से आपका स्टॉप इजिप्ट के अंदर ही मिल रहा है इजिप्ट एयर से, तो आपको ना तो वीज़ा लेने की ज़रूरत है और ना ही होटल बुक कराने की ज़रूरत है, क्योंकि आपको वो इजिप्ट एयर फ्री में देगी। लेकिन मैंने उनको कॉल भी किया था लेकिन उन्होंने मुझे सही इन्फॉर्मेशन नहीं दी। तो अभी मैं जा रहा हूँ एयरपोर्ट क्योंकि मेरी फ़्लाइट है यहाँ से मोरक्को की। अभी सुबह के सात बजे है और मेरी फ़्लाइट है सुबह नौ बजे की। तो चलो भाई चलते हैं एयरपोर्ट की तरफ। और ये जो आप पीछे होटल देख रहे हो, यही होटल इन्होंने मुझे फ्री में दिया हुआ था। पिछली कुछ रातों से सोया नहीं था, कल रात को बढ़िया नींद आ गई, मज़ा आ गया। अभी चलते हैं एयरपोर्ट। यहाँ से अगर ब्रेकफास्ट होता है तो फ्री, तो ब्रेकफास्ट कर लेते हैं क्योंकि वैसे ये सब कुछ फ्री देते हैं आपको, ब्रेकफास्ट लंच डिनर जो मर्जी हो। जैसे कि मैंने आपको बताया होटल की टिकट के अंदर ये फ्री होटल तो देते ही हैं, साथ में ब्रेकफास्ट लंच डिनर सब कुछ देते हैं। तो मैं सोच रहा हूँ कि पहले ब्रेकफास्ट करके ही आगे निकल जाते हैं क्योंकि क्या है कि एयरपोर्ट यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, सिर्फ दो तीन मिनट की दूरी है, पाँच मिनट ही लगे हैं। अभी साढ़े सात हो गए हैं और नौ बजकर पाँच मिनट की मेरी फ़्लाइट है और मेरे पास बोर्डिंग पास पहले से ही है, तो मुझे सीधा इमिग्रेशन क्लियर ही करना है, बाकी कुछ करना ही नहीं है। तो चलो बढ़िया ब्रेकफास्ट कर लेते हैं। फाइनली भाई मेरे गेट पर पहुंच गया हूँ। आठ बजकर पचास मिनट हो चुकी है और नौ बजकर पाँच मिनट पर मेरी फ़्लाइट है। जल्दी से चलते हैं, बहुत ज़्यादा लेट हो गया मैं सही बताऊँ। पता है क्या हुआ यार, मैं एयरपोर्ट के लिए बाहर निकला होटल से, लेकिन कुछ मिला ही नहीं, पता ही नहीं टर्मिनल थ्री किस साइड है। फिर बस का ही वेट करना पड़ा। बस चली आठ बजे, आठ बजकर बीस मिनट पे यहाँ पहुँचा। सिक्योरिटी चेक यार अफ्रीका में बहुत बार होती है, इसलिए ना दिक्कत हो ही जाती है, टाइम लग ही जाता है। पर चलो टाइम पर पहुँच गया। और सामने देखो लोग वैसे तो लाइन में ही लगे हुए हैं। चलो भाई अंदर चलते हैं, आपको अंदर से दिखाते हैं कि इस बार इनका experience कैसा रहता है। पिछली बार तो इजिप्ट एयर का experience बहुत ज़्यादा बुरा रहा क्योंकि इनकी एयर होस्टेस इतनी ज़्यादा रूड थी। वो वीडियो फिर से मैं इसमें डाल दूंगा, अगर आपको देखनी है तो आप देख लेना।
प्लेन के अंदर बैठ गया हूँ भाई, काफ़ी ज़्यादा भीड़ है, बिल्कुल भी लोग है ना रूल रेगुलेशन फॉलो नहीं कर रहे, मतलब दूसरे की सीट पे बैठे जा रहे हैं, आप सोच नहीं सकते। तभी ये बंदा बेचारा ना सबकी सीट देख देख कर चेक करे जा रहा है। और आप ऊपर देखो मतलब कि सारी जगह भरी पड़ी है सामान की, और मेरी सीट है यहाँ पर, तो अब मेरे को बैग नीचे ही रखना पड़ेगा। वैसे कोई दिक्कत नहीं है मेरे को, इससे छोटा सा बैग है, मैं पैरों में ही रखता हूँ हमेशा। बाकी आप देख सकते हो, अगर आप डेवलपिंग कंट्री में कभी ट्रैवल करोगे ना तो ऐसा नहीं होता, लोग दूसरे की स्पेस की रिस्पेक्ट करते हैं। तो आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हो ये डेवलप्ड कंट्री है या नहीं। आपको दूसरा कोई बंदा दिक्कत नहीं करेगा। अगर आपकी सीट के ऊपर ये जगह बनी है ना तो कभी भी आपको, अब मेरी सीट नंबर थर्टी नाइन एच है तो ये पूरा भरा हुआ है। अगर डेवलपिंग कंट्री होती ना तो यहाँ पर मेरी जगह के लिए मैं एक जगह खाली मिली होती मेरे को। देखो कायरो से मेरी फ़्लाइट जा रही है कासाब्लांका, और कासाब्लांका मैं उतर के फिर वापस जाऊँगा। ये जो फेस दिख रहा है ना आपको, ये जो सिटी दिख रही है फेस, एफ ई जेड, यहाँ पर जाऊँगा। मैं सोच रहा हूँ कि यार अगर <laughs> पायलट से बात कर लेता हूँ भाई, रास्ते में उतार दे यार फेस, मेरे को वापस बस लेके जाना पड़ेगा। पता नहीं आप पायलट मानेगा या नहीं मानेगा, अगर मानता है तो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। फाइनली भाई मोरक्को के अंदर एंट्री हो गई है। इस एयरपोर्ट का नाम है कासाब्लांका किंग मोहम्मद फाइव। और सही बताऊं अभी यहाँ से सिर्फ बैगेज लेना रह गया है, क्योंकि स्टैंप वगैरह इमिग्रेशन क्लियर कुछ सब कुछ हो गया है, कुछ भी नहीं पूछा, कुछ भी, मतलब सिर्फ होटल बुकिंग पहले से ही मैंने फेक करवा रखी थी, जो सब करवाते हैं बुकिंग डॉट कॉम से, वही करवा ली। और अब बैग उठा लेते हैं। और थोड़ा अगर इस एयरपोर्ट के बारे में आपको मैं बताऊँ ना, तो ये एयरपोर्ट मोरक्को वगैरह ने, इन्होंने, इनकी गवर्नमेंट ने नहीं बनाया, यूएसए की गवर्नमेंट ने बनाया था वर्ल्ड वॉर टू के अंदर। और फिर इन्हों यूएसए की गवर्नमेंट ने कोल्ड वॉर के अंदर भी इस एयरपोर्ट को यूज़ किया। और जब मोरक्को उन्नीस सौ छप्पन में आज़ाद हुआ तब उन्होंने ये एयरपोर्ट मोरक्को को दे दिया। और आज के दिन ये चौथा सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट बन गया है अफ्रीका का। बैग भी ढूंढ लेते हैं, साथ साथ आपको इन्फॉर्मेशन दे देते हैं और साथ में बैग ढूंढ लेते हैं। अभी पता नहीं मेरा बैग इक्कीस घंटे का मेरा ले ओवर था, कई बार ये गुम भी कर देते हैं। ये देखो भाई बैगेज काउंटर पे खड़ा हूँ और मेरी फ़्लाइट लैंड की थी, आपको सामने टाइम दिखाऊं तो बारह बजकर चौवालीस मिनट पे, और अभी एक बजकर उन्नीस मिनट हो गई है और मेरे बैग का नामो निशान ही नहीं है यहाँ पर। फाइनली भाई बैग मिल गया है, आप देख सकते हो पीछे टांग रखा है। अब मेरे को जाना है यहाँ से मेरे बस स्टेशन। पहले थोड़ा बहुत मैं सिटी में इधर उधर घूम लूँगा, पर लेकिन यहाँ से एक ट्रेन चलती है, आपको ना कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप एयरपोर्ट के अंदर से ही ट्रेन चलती है, आप वही ट्रेन लेकर सिटी में पहुंच जाना, क्योंकि ये एयरपोर्ट है ये लगभग तीस किलोमीटर दूर है मेन कासाब्लांका सिटी से। तो इनकी बढ़िया ट्रेन चलती है, वो चलते हैं नीचे, वो ट्रेन लेते हैं। पहले यहाँ से एटीएम वगैरह देखकर थोड़े बहुत पैसे निकलवा लेते हैं, क्योंकि पैसे की तो ज़रूरत पड़ेगी, वो तो ज़रूरी है ना। वैसे मेरे पास कोई डॉलर नहीं है, चेंज चूंज कराने की कोई दिक्कत नहीं है, सीधे एटीएम से ही निकलवा लेंगे अभी।
इमिग्रेशन पे मैं आपको बता रहा था ना कि सिर्फ उन्होंने मेरे से होटल बुकिंग मांगी है, यहाँ तक कि रिटर्न फ्लाइट भी नहीं मांगी है, बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं आई। एक तो भाई यहाँ के लोगों को फ्रेंच आती है और मुझे फ्रेंच आती है, तो ये लोग वैसे ही खुश हो जाते हैं कि इंडिया का बंदा कैसे फ्रेंच बोल रहा है, और मेरे को अच्छे से फ्रेंच आती है। आप सभी को मैंने पहले भी बता रखा है वीडियो में। मज़ा आएगा यार, पहली बार ऐसी कोई कंट्री में आ रहा हूँ जिनकी मतलब कि खुद की लैंग्वेज फ्रेंच बोलते हैं और मुझे फ्रेंच आती है। लो भाई आप पाँच सौ निकलवाए हैं यहाँ के मैंने, ये देख सकते हो आप सौ सौ के नोट और ये दो सौ का नोट है, ऐसा कुछ। पाँच सौ इसलिए निकलवाए हैं, पाँच सौ होते हैं यहाँ के पचास डॉलर। दस मोरक्कन दिरहम जो है वो इंडिया के तिरासी रुपये के बराबर होते हैं कि एक डॉलर बनता है पूरा एग्जैक्टली एक डॉलर। तो पाँच सौ मैंने निकाले हैं तो मतलब पचास डॉलर हो गए, आठ पाँच चालीस, ये मान लो कि बयालीस सौ तिरालीस सौ रुपये निकाल लिए। भाई अब ना फ्रेंच बोलने की आदत डालनी पड़ेगी क्योंकि इंग्लिश बोलने की आदत पड़ी हुई है, पर लेकिन मज़ा आ जाएगा यार, क्योंकि खुद की जब देश की लैंग्वेज समझ आती हो ना तो मज़ा ही अलग है यार। तो चलो यहाँ से टिकट खरीद लेते हैं। ये देख लो ट्रेन की टिकट कुछ ऐसी है इनकी, प्लेटफॉर्म नंबर एक बोला है लेकिन यहाँ पर तो क्लास दो लिखी हुई है, पता नहीं क्या सिस्टम है। और पचास दिरहम की मिली है, पचास मोरक्कन दिरहम मतलब पाँच डॉलर हो गए, पाँच डॉलर मतलब चार सौ रुपये की टिकट है। तो देख सकते हो आप भाई, टिकट वैसे तो महंगी है तीस किलोमीटर के लिए चार सौ ट्रेन की, पर बाकी आपको ट्रेन दिखाता हूँ कैसी है, क्या पता ट्रेन काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो या फिर उसने मेरे को क्लास कोई बढ़िया क्लास की दे दी हो, अब पता नहीं है ना, वो ट्रेन देख कर ही पता चलेगा। फाइनली भाई ट्रेन पहुँच गई है, देख सकते हो आप। काफ़ी बुरी हालत ही लग रही है ट्रेन की तो वैसे, देख लो आप। पर अंदर से आपको दिखाता हूँ कैसी रहती है ट्रेन, क्योंकि चार सौ रुपये ले रहे हैं यार, पाँच डॉलर ले रहे हैं, काफ़ी महंगे हो जाते हैं पच्चीस तीस किलोमीटर के लिए। अभी देखो ट्रेन बिल्कुल खाली हो गई है, कोई भी नहीं बचा है ट्रेन में, एक दो बंदे बचे हैं बस और मैं बैठा हूँ अकेला। और ये स्टेशन है कासा वोयाजर, इसके बाद आएगा कासा पोर्तो, तो मुझे उतरना है कासा पोर्तो के ऊपर, वहीं से मेरी बस मिल जाएगी। सही बताऊँ ठीक है ट्रेन यार, इतनी बुरी भी नहीं है, आप देख सकते हो, पर लेकिन चार सौ रुपये के हिसाब से तीस किलोमीटर तो ज़्यादा ही है, लेकिन तीस किलोमीटर तो है, ये ट्रेन लगभग एक डेढ़ घंटा लगा देगी, क्योंकि मेरी ट्रेन चली थी एक बजकर पचास मिनट पर और अभी टाइम देख सकते हो आप घड़ी में कितना हो चुका है, तीन बजने वाले हैं। तो ये मान लो कि एक घंटा तो पहले ही हो गया है और इसके बाद आएगा स्टेशन, तो मतलब कि थोड़ा घूम घाम के जाती है ट्रेन, अगर आप गाड़ी से जाओगे तो जल्दी पहुंच जाओगे।
फाइनली भाई कासा पोर्तो स्टेशन पे पहुंच गया हूँ। चलते हैं, नीचे उतरते हैं और अपने बस स्टेशन चलते हैं, क्योंकि बस की टिकट तो बुक है ही। और यहाँ से जो बस स्टेशन है ना मेरा, वो ज़्यादा दूर नहीं है। वो बस स्टेशन सिर्फ दस मिनट की वॉक है, तो मैं पैदल ही चला जाऊँगा, टैक्सी टुक्सी लेनी नहीं पड़ेगी। तो चलो निकलते हैं बाहर यार। यहाँ से तो स्टेशन काफ़ी बढ़िया दिख रहा है, देख सकते हो आप। मतलब ऐसा लग रहा है कि कोई यूरोप की सिटी में आए हो आप। वैसे मैं कभी यूरोप तो गया नहीं हूँ, लेकिन फिर भी यार वीडियोस में देख लेते हैं ना यूरोप भी लोगों की वीडियोस में कैसा दिखता है। भाई लगभग डेढ़ साल के बाद मैकडी देखने को मिला है। इंडिया का मैकडी तो वेजिटेरियन होता है, यहाँ पे तो वेजिटेरियन कुछ मिलेगा नहीं, तो मैं तो सिर्फ यहाँ पर चिप्स ही खा सकता हूँ। और ट्रेन स्टेशन आप देख सकते हो कुछ ऐसा दिखता है। और यहाँ पर ना देखो सिम कार्ड ख़रीदने की दुकानें भी आई है, ऑरेंज भी सिम कार्ड है और वो मार्को टेलीकॉम वो भी सिम कार्ड की कंपनी है। तो चलो मार्को टेलीकॉम यहाँ की सबसे बढ़िया कंपनी है, मेरे को एनएस भाई ने बता दिया था। तो एयरपोर्ट पे तो काफ़ी महंगी मिल रही थी सिम कार्ड, इसलिए मैंने नहीं ली। और लेकिन एक चीज़ याद रखना आप, इनकी ट्रेन और इनके एयरपोर्ट पे बिल्कुल फ्री वाईफाई है। यहाँ पर भी फ्री वाईफाई चल रहा है बिल्कुल, इसीलिए मेरे को लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो अब यहाँ से नई सिम कार्ड ख़रीद लेते हैं, इनसे पूछते हैं मिलती है या नहीं मिलती है और कितने की देते हैं। सामने आपको ये दुकान दिख रही है ना मार्को टेलीकॉम, यहाँ से मैंने सिम खरीद ली है। ये सिम मिली है मुझे सात डॉलर की, लगभग पाँच सौ साठ या छः सौ रुपये की, जिसमें साढ़े सात जी बी इंटरनेट मिल गया मुझे। यार बहुत सस्ती मिल गई यहाँ से तो सात डॉलर की, और वहाँ पर चालीस डॉलर की सिम कार्ड मिल रही थी, उसमें सिर्फ बीस जी बी मिल रहे थे। तो चलो अभी बाहर चलते हैं यहाँ से और पैदल बस स्टेशन पे बस स्टेशन पे बैग छोड़कर इधर उधर आपको थोड़ी बहुत सिटी दिखा दूंगा मैं। काफ़ी बढ़िया सिटी लग रही है यार। देखो अभी स्टेशन से बाहर निकला हूँ, देखो यहाँ पर सब कुछ है, स्टारबक्स, मैकडी वगैरह है, सब कुछ मिल जाएगा आपको। और मोरक्को की एक खासियत आपको मैं बता दूं, यहाँ पर आपको मोरक्को का झंडा हर जगह लगा हुआ दिखेगा, हर जगह मोरक्को का झंडा देख लो। बाहर निकला हूँ अभी स्टेशन से, तीन झंडे लगे हुए पहले ही, तीन क्यों, तीन ये और दो नीचे भी देख लो, पांच झंडे लगे हुए पहले ही देख लिए हैं, सिर्फ एक मिनट भी नहीं हुआ है स्टेशन से बाहर निकले हुए। तो चलो भाई चलते हैं, अब सब कुछ सेट है, पैसे भी निकलवा लिए, सिम कार्ड भी ले ली, सब कुछ सेट है, बस भी बुक है। अब आपको सामान रखकर बढ़िया सिटी दिखाऊंगा कासाब्लांका कैसी सिटी है। एक चीज़ दिखाता हूँ मैं आपको इंटरेस्टिंग, ये जो आपको वैन दिख रही है ना, ये वैन वाले पता है क्या करते हैं, अपनी वैन यहाँ लगाकर और कॉफ़ी बेचते हैं लोगों को। देख सकते हो आप, ये सामने वैन है, इसके पीछे ये अपनी मशीन रखते हैं कॉफ़ी वाली, जहाँ भी आपका मन करे कॉफ़ी पी सकते हो। एक वैन यहाँ खड़ी, एक वैन वो देखो पीछे खड़ी आपको दिख रही है। तो ये वाली वैन वैन जो है सामने जो दिख रही है, ये भी कॉफ़ी बेच रहे हैं लोग। आपको अगर मैं मशीन अंदर से दिखाऊं तो बढ़िया कॉफ़ी मिलती है, फ़िल्टर कॉफ़ी यहाँ पर।
ये सामने जो कंपनी देख रहे हो सीटीएम, मैं पहुंच गया यहाँ पर, यही मेरी बस कंपनी है। मेरी टिकट पहले से बुक आपको बता दिया। यहाँ से इनसे बात करते हैं कि भाई हमें बताओ बस कब चलेगी और किस टाइम मैं वापस आऊँ यहाँ, इतनी देर मेरा बैग तो रख लोगे ना। मेरे हिसाब से मोरक्को में लोग अच्छे हैं, ये रख लेंगे बैग, कोई दिक्कत नहीं है। भाई बहुत ज़्यादा बड़ी कंपनी है ये सीटीएम, मुझे तो पता ही नहीं था। देखो आप कितनी बड़ी बिल्डिंग इनकी है सारी, ये पूरा बस स्टेशन बना रखा है इन्होंने। अंदर से मैं जब जाऊँगा ना तब दिखाऊँगा आपको। और वैसे आपको पता ही है भाई इंडिया वाले जुगाड़ हर जगह कर ही लेते हैं। मैंने जिससे टिकट ली थी प्रिंट कराई उस लेडी से, वो कहती कि नहीं यहाँ पे आप बैग नहीं रख सकते। फिर फिर बैग का अलग से ये चार्ज लेते हैं, छः दिरहम इन्होंने अलग से लिए हैं, छः मतलब पचास सेंट हो गए इंडिया के, चालीस पचास रुपये ले लिए इन्होंने सिर्फ बैग बस में डिपॉजिट करने के अलग से चार्ज लेते हैं ये छः दिरहम। और फिर मैं आगे गया तो वहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड था, मैंने सिक्योरिटी गार्ड को बोला, मैं क्या भाई यार मैं दे दूँगा तेरे को चार पाँच दिरहम है, रख ले मेरा बैग। वो कहता कोई दिक्कत नहीं, तुम मेरे पास छोड़ दो, मुझे कॉफ़ी पिला देना। आपको दिखाता हूँ थोड़ी बहुत सिटी और फिर बस लेकर निकलेंगे फेस सिटी के अंदर। फेस थोड़ी सी नॉर्थ के अंदर है सिटी, वहाँ निकल जाएंगे। जब मैं यहाँ पर उतरा था ना, मेरे को लगा बड़ी गर्मी होगी क्योंकि सारा डेजर्ट के अंदर आए हैं, लेकिन गर्मी नहीं भाई, बड़ी ठंड है। लोग सब जैकेट पहन के घूम रहे हैं, आप कोई भी बंदा आपको बिना स्वेट शर्ट बिना जैकेट के मिलेगा ही नहीं। सही बताऊँ ना यार, ईस्ट अफ्रीका से निकल के अपना बड़ा मज़ा सा आ रहा है, मतलब कि अलग सी फीलिंग आती है यार नए देश में जाते हो। चाहिए वैसे तो मेरे को याद भी नहीं कौन कितने नंबर देश है ये मेरा, सत्रहवां पता नहीं अठारहवां उन्नीसवां पता नहीं मेरे को सही बताऊँ तो। अब कोई कितने ही देशों में घूम लो, जब भी नए देश में जाते हो ना थोड़ा बहुत तो फीलिंग आती है कि यार कि नए देश में आए हैं। और अभी तो मैं ईस्ट अफ्रीका से आया हूँ, वो तो बिल्कुल ही ऐसा था कि मतलब कि गांव जैसे ही थे, आपको मैंने दिखाया ही है सब जगह। और यहाँ पर देखो किस तरह के कैफे आपको हर जगह मिलेंगे। लोग यहाँ पर ना सिगरेट बड़ी पीते हैं, इस सिगरेट के साथ कॉफ़ी पीते हैं। अगर फर्स्ट इंप्रेशन के हिसाब से बताऊँ, मोरक्को बढ़िया देश लगा यार मेरे को। देख लो फुटपाथ वगैरह कितनी साफ़ सुथरी, मतलब कि बढ़िया, हर जगह आपको डस्टबिन देखने को मिलेंगे, पेड़ पौधे बढ़िया और पुराना आर्किटेक्चर। अगर आपको ये बताऊं तो इस इस देश में फ्रेंच बोली जाती है क्योंकि फ्रेंच कॉलोनी रही है ये। वैसे तो काफ़ी अलग अलग लोगों का राज रहा है इस देश पे, उसकी बात आप आगे करेंगे, अभी इतना बता दूं ये फ्रेंच कॉलोनी है इसीलिए फ्रेंच बोलते हैं, मिक्स बोलते हैं अरेबिक और फ्रेंच। जैसे कि इंडिया में दिल्ली में रहने वाले लोग हिंदी इंग्लिश मिक्स करके बोलते हैं ना, वैसे ही बीच में ही फ्रेंच बोल रहे हैं, बीच में ही अरेबिक बोल रहे हैं, ऐसे चलता है काम यहाँ पर। ठीक ठाक है, इजिप्ट के मुकाबले बताऊँ तो थोड़ा चेंज है यहाँ पर और थोड़ा महंगा भी है इजिप्ट से। भाई सामने देखो ट्रैम जा रही है, मुझे तो उम्मीद ही नहीं थी यार कि मोरक्को में ट्रैम चलती होगी। कमाल है यार, देख लो बिल्कुल सड़क के बीच में लोग खड़े हैं, यहीं से ट्रेन गुजर रही है, इसको ट्रैम बोल देते हैं जो सड़क के ऊपर चलती है। आप देख सकते हो यार मज़ेदार भाई, यहीं से ट्रैफिक जा रहा है, यहीं से लोग जा रहे हैं सभी, और यहीं पर ट्रैम जा रही है, देख लो आप। ये जो सामने आप देख रहे हो ना, ये छोटे छोटे स्टेशन बने हुए हैं ट्रैम के।
अभी मैं आपको लेकर चलता हूँ कासा ब्लांका ओल्ड सिटी के अंदर। कासा ब्लांका का मतलब होता है व्हाइट हाउस। कासा ब्लांका इसका नाम स्पेनिश नेम है। ये आगे मैं आपको बात करता हूँ इसके बारे में, धीरे धीरे इसकी हिस्ट्री की भी बात करेंगे। काफ़ी क्राउडेड सिटी है यार, चारों तरफ गाड़ियाँ गुड़ियाँ घूमती हुई आपको दिखेगी। मैं यहाँ पर थोड़ी देर के लिए हूँ, मेरे पास सिर्फ एक घंटा है, इसलिए मैंने सोचा कि आपको कासा ब्लांका सिटी की वीडियो थोड़ी बहुत तो दिखानी ज़रूरी है, क्योंकि ये नहीं दिखाई कासा ब्लांका इनकी सबसे बड़ी सिटी, तो आपने क्या देखा। और यहाँ पर अभी मैं आ गया हूँ इनकी ओल्ड सिटी के अंदर, ओल्ड टाउन के अंदर, वो मैं आपको दिखाता हूँ। अंदर चलते हैं इसके, धीरे धीरे इसकी हिस्ट्री की बात करते हैं, धीरे धीरे सब कुछ आपको मैं इस सिटी के बारे में बताता हूँ। इस सिटी में लगभग सैंतीस लाख लोग रहते हैं और काफ़ी पॉपुलर सिटी है और बहुत अलग अलग लोगों का इस सिटी पे राज रहा है। वो भी आपको मैं आगे चलता हूँ, जैसे जैसे ये मार्केट दिखाऊंगा वैसे वैसे आपको इसकी हिस्ट्री के बारे में भी बता दूंगा और साथ में काफ़ी इन्फॉर्मेशन भी आपको मिल जाएगी। ये ओल्ड सिटी है, इसको ओल्ड मदीना भी बोल देते हैं। देख सकते हो आप सामने सब कुछ सामान मिल जाएगा आपको, जो आपका मन करे, जो आपका दिल चाहे, जूते, कपड़े, कच्छे, बनियान, टी शर्ट, सब सामान यहाँ पर मिल जाएगा। एक चीज़ ये देखिए आपने नोटिस की, देखो मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ, पहली बात तो कोई रोक भी नहीं रहा है और ना ही किसी को दिक्कत हो रही है। और दूसरी बात, जो भी लोग यहाँ सामान बेच रहे हैं वो आपको ये नहीं बोल रहे हैं कि ये मेरा सामान आओ, मेरी दुकान में आओ, ये करो वो करो, जैसे कि ईस्ट अफ्रीका में होता था और वो लोग तो शोर मचाने लग जाते थे। ये तो फिर भी मुस्लिम कंट्री है, यहाँ पर तो फिर भी कोई कुछ नहीं बोल रहा। वहाँ पर तो लोग अगर वीडियो बना लो, फ़ोन कैमरा बाहर निकाल लो तो पैसे मांगना शुरू कर देते हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं है। और मुझे पता भी नहीं था ये ओल्ड मदीना किधर है। मैं एक रेस्टोरेंट में खाना खा रहा था, उस बंदे से मैंने पूछा, वो मेरे को छोड़ने आ गया यहाँ पर। <laughs> ये देखो भाई, ऐसे बढ़िया देखो हेलो हाय करते हैं वीडियो के अंदर। अगर इसकी हिस्ट्री की बात की जाए ना तो ये सिटी में बहुत अलग अलग टाइप के लोग आए। सबसे पहले सातवीं सेंचुरी के अंदर लोग यहाँ पर बर्बर्स, जो नॉर्थ अफ्रीका के इंडिजीनियस लोग हैं, वो रहते थे। उसके बाद यहाँ पर काफ़ी लोग आए, लेकिन पंद्रहवीं सेंचुरी में यहाँ पर पोर्तुगीज आए। फिर इन्होंने इस सिटी का नाम रखा कासा ब्रांका। कासा ब्रांका का मतलब आपको मैंने पहले बता दिया, वाइट हाउस होता है कासा ब्रांका का मतलब। लेकिन उसके बाद स्पेनिश भी आए, क्योंकि यहाँ पर वर्ल्ड वॉर टू के लिए ये सबसे ख़तरनाक लोकेशन थी। वर्ल्ड वॉर टू जो हुआ था, क्योंकि ये ख़तरनाक लोकेशन इसलिए थी, वर्ल्ड वॉर टू हुआ था यूरोप के अंदर और ये सिटी जो है यूरोप से ज़्यादा दूर नहीं है, इसीलिए इस सिटी ने एक मेन रोल प्ले किया वहाँ पर वर्ल्ड वॉर टू के अंदर जो भी लड़ाई हुई थी। तो उसके बाद स्पेनिश आए ना, तो स्पेनिश ने इसका नाम कासा ब्लांका कर दिया। पोर्तुगीज ने कासा ब्रांका था। पोर्तुगीज और स्पेनिश एक जैसी जैसी है। कासा का मतलब होता है हाउस, आपको मैंने पहले ही बता दिया। फिर पोर्तुगीज के बाद यहाँ पर राज आ गया उन्नीस सौ सेंचुरी के अंदर फ्रेंच लोगों का, और फिर लगभग दो मार्च उन्नीस सौ छप्पन के अंदर इनको आज़ादी मिल गई फ्रांस से। और उसके बाद ये सिटी ने ग्रो करना शुरू कर दिया। वैसे तो कैपिटल मैं आपको बताऊं तो मोरक्को की कैपिटल है रबात, लेकिन रबात इनकी सबसे बड़ी सिटी नहीं है, वहाँ पर सिर्फ ऑफिशियल काम होता है। सबसे बड़ी सिटी ये है। जैसे कि मैंने आपको बताया, इनका एयरपोर्ट, मेन जो एयरपोर्ट है वो भी यहीं पर है, कासाब्लांका, जो कि फोर्थ बिजिएस्ट एयरपोर्ट है। और वो एयरपोर्ट मोहम्मद फाइव, इनके जो किंग मोहम्मद फाइव थे ना, उनके नाम पे इसलिए रखा गया क्योंकि उन्हीं ने इस देश को फ्रांस से आज़ादी दिलाई थी। गलियां देखो यार, क्या प्यारी प्यारी गलियां हैं यहाँ पर। देखो क्या ज़बरदस्त ग्रेफिटी की हुई है दीवारों के ऊपर, काफ़ी सुंदर लगती है। ऐसे लोग काफ़ी बहुत कम आपको शहर मिलते हैं दुनिया में जहाँ पर हर गलियाँ ऐसे पतली पतली बढ़िया डिज़ाइन की होती है, उनके ऊपर ग्रेफिटी की होती है। घूमने में सही बताऊँ कासाब्लांका ज़्यादातर लोग रुकते नहीं हैं, यहाँ से सीधा ओल्ड मदीना ये मार्केट विजिट कर कर आगे निकल जाते हैं। मराकेश वगैरह, मराकेश भी जाएंगे लेकिन एंड में जाऊँगा मैं, ताकि क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है टूरिस्ट के लिए। मोरक्को में आपको ना हर जगह बिल्लियाँ दिखेगी। देखो कितनी सारी बिल्लियाँ हैं, देखो पाँच छः वहाँ बैठी है, एक ये रही, हर जगह आपको बिल्लियाँ दिखेगी। ऐसा बिल्कुल नहीं लगेगा कोई अनसेफ सिटी है या कुछ है। मैं तब से इतनी भीड़ में घूमे जा रहा हूँ, कोई किसी को कोई मतलब नहीं है, ना कोई मुझे रोक रहा है। और ये देखो, ये खजूर तो आपको हर जगह दिख ही जाते हैं मिडल ईस्टर्न कंट्रीज में। वैसे आप मोरक्को को मिडल ईस्टर्न कंट्री कंसीडर नहीं कर सकते, आप नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री बोलोगे इसे। ये दुकान देखो भाई, आप ध्यान से देखो क्या क्या सामान पड़ा है, आप सोच ही नहीं सकते ईस्ट अफ्रीका में आपको ये सामान मिल जाए, मतलब इसका एक भी कुछ भी नहीं मिलेगा यहाँ पर। ये ना ओलिव्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, तो ये ओलिव्स से ना बहुत अलग अलग चीज़ें बनाते हैं। तो अगर आप वेजिटेरियन भी हो ना तो वेजिटेरियन के लिए भी बहुत बढ़िया कंट्री है। ऐसा नहीं है कि इकलौते सिर्फ मीट खाने वालों को ही कुछ मिलेगा। और अभी मैंने पीछे देखा कि यहाँ पर ना बड़ी दुकानें हैं यार, जिन पे लोग ना ये तोते वगैरह, ये पक्षी वगैरह बेच रहे हैं। देखो अलग अलग टाइप के आप देख सकते हो यहाँ पर। पता नहीं लोग खरीदते हैं इनका क्या करते हैं मुझे नहीं पता बिल्कुल भी। अगर सही बताऊँ ना, मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास सिर्फ एक घंटा है आपको ये पूरी सिटी दिखाने का, पूरा मार्केट दिखाने का। ये देखो पता नहीं भाई क्या बेच रहा है, देखो क्या ज़बरदस्त लग रहा है भाई। मैं ना मतलब कि सबसे ज़्यादा खुश तो मैं ये हूँ कि मेरे को ढंग का खाना ही को मिलेगा, और छोड़ो मैं <laughs> मतलब कि मेरे को इतनी एक्साइटमेंट नहीं है कि मैं नए देश में आ गया हूँ और मोरक्को साइड आ गया हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरे को ये लग रहा है कि यार कि कुछ खाने को मिलेगा। पंद्रह किलो जो वेट घटा है ना वो अगले एक डेढ़ महीने में मेरे को पूरा करना है यहाँ रहकर।
ये देखो कासा ब्लांका सिटी के बीच में इन्होंने कितने बढ़िया पेड़ लगाकर साफ सुथरी लोगों के बैठने के लिए बेंच वगैरह लगा रखे हैं। जो भी आपको कैपिटलिस्ट कंट्री दिखेगी ना, वो आपको पब्लिक एरिया में बेंच लगाते हुए नहीं दिखेगी, क्योंकि वो नहीं चाहते कि भिखारी लोग या फिर जो भी गरीब लोग हैं वो यहाँ पर बैठे या फिर रात को सोए। ये चीज़ मेरे को इस सिटी की अच्छी लगी है, इनको फ़र्क नहीं पड़ता कोई अमीर है गरीब है। और यहाँ तक कि सही बताऊँ ना, आजकल आप ए एयरपोर्ट पे देखोगे या फिर कहीं पब्लिक एरिया में बेंचेस देखोगे ना, उनके बीच में यहाँ पर डंडे लगा देते हैं। मतलब कि ये एक लंबी सीट नहीं छोड़ते हैं पूरी, इसके बीच में ना तीन चार डंडे लगा देंगे ताकि कोई बंदा सो ना पाए। लेकिन यहाँ पर इस सिटी में ऐसा नहीं है, वो चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगी। और आप देख सकते हो क्या सुंदर दिख रहे हैं ना ये पेड़, बिल्कुल सिटी मेन सिटी का सेंटर है ये कासाब्लांका का, और बिल्कुल मेन सिटी के सेंटर में इन्होंने बना रखा है। और यहाँ पर देखो ज़्यादातर लोग सिगरेट पीते हैं, तो जितने भी लोग यहाँ पर दुकानों में काम करते हैं, जिनको रेस्ट का टाइम मिलता है, तब यहाँ पर बैठ जाते हैं और सिगरेट पीते हैं, जैसे कि ये बंदा पी रहा है। मुस्लिम कंट्री में आपको पता ही है ये लोग दारू पीते नहीं है और यहाँ पर मिलती भी नहीं है, इलीगल है शायद, मेरे को अभी पक्का नहीं पता है, मैं कंफर्म करके वीडियो में डाल दूंगा। इसीलिए ये लोग सारे दिन या तो हुक्का पीते हुए देखेंगे या फिर आपको सिगरेट पीते हुए देखेंगे। चलो भाई अब चलते हैं बस के अंदर। देखो बिल्ली मैं आपको बता रहा था आपको हर जगह मिलेगी। ये देखो यहाँ पर भी बस स्टेशन के अंदर भी बिल्ली घूम रही है और सब लोग प्यार करते हैं यहाँ पर बिल्लियों से। देख लो आप, कोई भी बेचारी को मारता नहीं है, इसीलिए ये बिल्लियाँ डरती भी नहीं है इंसानों से, कोई मारता ही नहीं है तब। चलो अभी बाहर चलते हैं, भाई को टिकट दिखा देते हैं। फेस फेस या मेर्सी बोको। ये देखो भाई, इस भाई को मैंने पैसे दिए थे, मैं क्या मेरा बैग संभाल के रखी हो, ये भाई ने बढ़िया संभाल के रखा है बैग, और इसको पाँच दिरम दे देते हैं बेचारे को, बढ़िया बंदा है यार, अपना बैग साम के रखा है इसने। ये देखो भाई ये बस है, बस दिखा देता हूँ, बढ़िया बस है यार, देख लो क्या ज़बरदस्त बस है ना। साढ़े चार सौ किलोमीटर के हिसाब से नौ डॉलर तो सही है यार। मेरी सीट नंबर आपको मैं दिखा देता हूँ, देखो प्लस नाइनटीन लिखा है ना, नाइनटीन नंबर मेरी सीट है। अब सीट नंबर कहाँ लिखा हुआ है इनका वो मैं ढूंढता हूँ और फिर बढ़िया सीट पे बैठ के आराम से जाएंगे। फाइनली भाई मेरी बस पहुंच गई है फैस सिटी में। ग्यारह बजकर बीस मिनट हुई है और अभी बस आ रही है एन एस भाई की, वो भी अभी मेरी बात हुई है उनसे, पता नहीं क्या पता यही बस हो शायद। अभी मिलते हैं उनसे, थोड़ी देर इनका वेट करते हैं, शायद क्या पता यही बस हो। ये देखो भाई आ गए।
एनएस भाई बढ़िया टूर दे रहा है आपको ये बंदा।
अगला राइट है भाई, सुबह ना इसके आने से पहले निकल जाना।
भाई यार ये बंदे ने ना हमें तंग कर लिया है, हम हमारे पीछे पड़ गया। ये हमें मिला, कहाँ मिला भाई? ये रेस्टोरेंट में मिला जहाँ पे हम खाना खा रहे थे। उसके बाद ना ये कहता कि तुम्हें मैं घुमाऊंगा। मैंने कहा चलो भाई, और हमारे भाई टैक्सी में साथ बैठ कर आ गया, हमने टैक्सी बुक कराई। <laughs> एनएस भाई कहते नहीं इसको साथ लेके चलते हैं। भाई आपके दोस्त को बोल दो यार जाने के लिए, ये अपने साथ सोएगा तो आप सुलाओगे कमरे में? <laughs> चलो यार आज की वीडियो में हमें फाइनली होटल मिल गया है। अब सो, सोने की तैयारी करते हैं। हम तीन बंदे हैं साथ में, एक बेड ऊपर है, वो भाई ऊपर सोएंगे <laughs> और यहाँ पर एक बेड है, ये देख सकते हो आप। और यहाँ पर बालकनी भी है, आप देख सकते हो। कल सुबह दिखाऊंगा अच्छे से होटल।
ये वो भी मैं ना, ये लड़का बहुत मेहनत, लाइक share और Subscribe कर, सपोर्ट करें।
हाँ तो
भाई बारह तारीख को निकला, तीन दिन बाद चार दिन बाद पहुंचा, खाना भी नहीं खाया।
हाँ चलो भाई, ओके बाय, गुड नाइट।
भी नहीं।
चलो।
आओ कपड़ा उधर आ जाओ।